Hello friends, NEET 2020 Newton's laws of motion and friction के इस Question में हमें दो बॉडीज़ दिए गए थे जिनके मासेस थे 4 kg and 6 kg, जिनको हमने टाई किया था ends of a massless string से। ये स्ट्रिंग पास हो रहा था एक पुली से जो कि फ्रिक्शनलेस है, डायग्राम में आप देख सकते हैं। Question में हमसे पूछा गया था acceleration of system in terms of acceleration due to gravity. तो इस Question को करने के लिए सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इस Question को आप Direct Approach से कर सकते हैं। ये Question आपका formula based Question है और आपको टू ब्लॉक पुली सिस्टम के ये दो फॉर्मूले जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं याद रखने चाहिए ताकि आप उनको सीधे Question में अप्लाई कर सकें। कई बार ऐसा हो सकता है कि ये Question आपसे इंडिविजुअली पूछ लिया जाए और हो सकता है कि किसी Question में आपको ये case as a component as a part दिया जाए, तो उस केस में आप अपना टाइम सेव कर सकते हैं। So without making any FDD, without making any equation, हम सीधे रिजल्ट याद रखने जा रहे हैं, जिसके लिए मैं बता रहा हूं कि अगर m2 greater than m1 आपको दिया हो in a two block pulley system like that, तो एक्सेलरेशन को डायरेक्ट आप लिख सकते हो m2 minus m1 into g upon m2 plus m1। अब यहाँ पे m2 और m1 की वैल्यू केस के हिसाब से, Question के हिसाब से चेंज हो सकती है। अगर आपसे एक्सेलरेशन ना पूछ के टेंशन पूछ लिया जाता तो आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं two M one M two G upon M one plus M two. So you can apply these two formulas directly in the question और आप अपना आंसर निकाल सकते हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो please like share and subscribe my channel और BELL icon दबाना ना भूलें ताकि सभी इंपॉर्टेंट updates आपको टाइमली रिसीव होते रहें। इसके अलावा क्वेश्चंस के टेक्स्ट solution जिनमें आपको वीडियो प्ले नहीं करना पड़ता मेरे च-, अ, ब्लॉग पर अवेलेबल है, questionnahibanta.blogspot.com। अगर आप मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो मेरे Email पर कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आप tips of the day के लिए मुझे ज्वाइन करना चाहते हैं तो Facebook page और इंस्टा पर भी ज्वाइन कर सकते हैं।